नमस्कार स्वागत आपका एविपी घंगावे महीववधेश पहाल प्रभाद देख रहे हैं याँ पहाल प्रभाद की शुरुआत करते हैं बड़ी कबर के साथ देरा दून से बड़ी कबर है वैक्सिनेशन कारिक्रम की शुरुआत करेंगे मुख्षमंत्री सुवध साड़ साल से चवालिस साल तक के लोगों को टीका लगेगा और सुवध साड़े ग्यारा बजे हल्दवानी रवाना होगे सीम तीरत M.B.P.G. कॉलेज में वैक्सिनेशन कारिक्रम की शुरुआत मुख्षमंत्री करेंगे तो साड़े दस बजे साड़े ग्यारा बजे हल्दवानी रवाना होगे मुख्षमंत्री तीरत रावत और M.B.P.G. कॉलेज में वैक्सिनेशन कारिक्रम की शुरुआत करेंगे इसके साथे साथ सुशीला तीवारी अस्पदाल में भी विवस्ताओं की निरिक्षन के लिए जा सकते हैं डियार डियो का बनाया हुआ जो अस्पदाल है वहाँ पर भी जाकर विवस्ताओं का निरिक्षन मुख्यमंत्री करेंगे कोबिट केर सेंटर का निरिक्षन करेंगे डियाрडीयो के बनाएगे अस्पदाल का निरिक्षन करेंगे और सुशीला तिवारी कोबिट अस्पदाल का भी निरिक्षन मुख्यमंत्री कर सकते हैं पानी में आज से 18 से 45 साल के लोगों का वैक्सिनेशन शुरू होगा दोपहर तीन बजे अलमोडा के बेस अस्पताल का निरिक्षन करेंगे शाम पांच बजे अलमोडा से नैनिकाल के लिए रवाना होंगे सीम तीरत सिंग रावत कोरोना संक्रमन कीचें तोड़ने के लिए ल से राजी को कोविट की एक लाख दोज़ जिवाई गई है मुक्षिमंतिर तीरत सिंग रावत ने जिलाधिकारी को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ वैक्सिनेशन कराने के निठवेश दिये हैं तो लगतार कोश से चल रही है कि सोचल डिस्वारिन का पालन हो कोड़ना की चे और अलग अलग सेंटर्स पर कोविड वैक्सीन को भेज़ दिया गया है रजिस्ट्रेशन कराने पर ही कोविड वैक्सीन मिलेगी तो उसका शुभारम बाज 18-44 साल तक के लोगों के लिए होने जा रहा है और हदवाली में वैक्सीनेशन कार्क्रम में शाविल होगे मुख्यमंत्री दो पर साड़े बार बजे हदवानी पहुशेंगे और देरादून से मारे साथ रभी जुड़ गए हैं अंकित शाह हल्दवानी इस जुड़ गए अंकित आपके पास आ रहे हैं मुख्यमंत्री का क्या क्या कार्क्रम है आज हल्दवानी में अब जा आपको बता दें कि 18-44 साल के लोगों को आज वेक्सिनेशन के डोज लगने जा रहे हैं और मुख्यमंत्री दीर संग्रावर का हल्दवानी का दौरा है और जहां वेक्सिनेशन लगेगी हल्दवानी के मैं आपको दिखाने चाहिए कि इस प्रांगर में इस हॉल में वेक्सिनेशन कारिया भी कुछ देर में हाँ पर सुरू हो जाएगा और यहां पर मुख्यमंत्री आपर सिर्कत करेंगे पर जाए जालेंगे और जित्ते भी वैक्सिन लग रही है लोगों को उनसे मिलेंगे उसके बाद जो डियाडियो के और से पांसो बैट्स का अस्पिताल बनने जा रहा है कोविड अस्पिताल बनेगा मैडिकल कॉलेज वहां पर जाके निरेक्शन करेंगे और हल्दवानी के बिल्कुल रवी आपके पास आ रहे हैं अगर हम बात करें 18-44 साल तक के लोगों के वैक्सिनेशन की तो कहां से यह कारिक्रम शुरू होगा और किस तरीके से पूरी रूप रेखा रहेगी क्या उतनी वैक्सीन उत्रागंड को मिल गए हैं जितने जरूरत है जी देखी अवदेश आज मुख्यमंत्री दैरादों से इस कारिकरम की शुरूआट कर देंगे राधा स्वामी सरसंग से यह कारिकरम की शुरूआट होगी 18-44 का वैक्सिनेशन आज से शुरू होना है यहां तक अभी जो डोजेस की बात न सिर्फ एक लागग डोजेस उत् अबबा स्थी मात्रा काफी कम है लेकिन स्वास्ति-विवा का कहना है कि लगातार जो और वैक्सीन की डिमान की गई है वो उत्राखन पहुंच जाएगी और जिसके बाद विरहद इस्तर का वेक्सिनेशन है वो उत्राखन में सुचारो रहेगा और सतत प्रक्रिया ये चलती रहेगी तो देरदों से इसके शुरुआत हो जाएगी मुख्य मंतरि आज इसका शुवारम करेंगे उसके बाद मुख्य मंतरी हलगणी पहुंचेंगे वहाँ पर भी वो उसका शुवारम करेंगे और लगाता प्रदेश में आज तमाम जिलों में जो वैक्सीन जहां जहां पहुंची है वहाँ पर इसका सुवारम हो जाएगा तो ऐसे में आज का दिन काफी मैतोपूर है लंबे समय से यूआवर को इंतजार था कि कब उन पर जो है वैक्सीन लगाए जाए और इस बार बड़ चड़कर लोग आगे आ रहे हैं और लोगों को आगे आना होगा अपने जमेदारी समझनी होगी अंकित आपका शुक्रे रभी हमारे साथ आप बने रही कुछ और रहे हम खबरें आप से जानकर लेंगे हरिद्वार की बात करें सुबह 10 बजे से शुरू होगा वैक्सिनेशन और 18 साल से जादा उम्रवालों को वैक्सीन लगेगी वैक्सिनेशन को लेकर लोगों में उत्सा है प्रेमनगर आश्रम रगुनात मंदिर ज्वालापूर में वैक्सिनेशन का रिक्रम चलाये जाएग प्रेमनगर आश्रम रगुनात मंदिर ज्वालापूर में वैक्सिनेशन का कारिक्रम चुरू किया जाएगा तो प्रदेश भर में वैक्सिनेशन का कारिक्रम चुरू होगा और 18 से 44 साल के जो लोग है उनको वैक्सिन लगेगी तो हरी द्वार में भी काफी उत्साह इस बनाए गया है वहीं CFC नौगाओं में 18 वर्स के लोगों को कोविशीड लगाई जाएगी ऑनलाइन रेजिस्टेशन और स्चेड्यूल में बुक करने वालों को ही पीका लगेगा तो CFC नौगाओं में 18 वालों को कोविशीड लगाई जाएगी लेकिन शर्त ये है कि जिन्हों ने रेजिस्टेशन कराया है जिन्हों ने शिविल बुक किया है उन्हें ही ये वैक्सीन मिलेगी उत्राखंड में पिछले 24 घंटे की बीतर कोरोना के मामले कुछ कम हुए है पिछले 24 घंटे में कोरोना के 5,890 नए केस सामने आये हैं जबकि बीते दिन 8,390 नए केस सामने आये थे तो वही कोरोना से 180 लोगों की मौत हुई है जबकि 2731 मरीज अस्पसाल से ठीक होकर डिस्चार्ड हुए है प्रदेश में कोरोना के एक्टिव केस 74,114 है उधर जिलेवार अगर हम बात करें तो अलमोडा में 80, वागिश्वर में 5, चमूली में 23, चमपावत में 73, दमसी नगर में 939, उत्तरकाशी में 225 नए मामले सामने आए हैं उत्तराखंड में कोरोना के आकड़ों में कुछ कमी है बीते 24 गंटे में कोरोना के 5,890 नए केस सामने आए और कोरोना से 180 लोगों की मौत हुई है देरादून में 24, 129 हरिद्वार में 733 केस सामने आए हैं दमसी नगर में 939, उत्तरकाशी में 225 मामले सामने आए और इन सब के बीच वेक्सिनेशन शुरू होने से थोड़ी राहत और मिलेगी टीरी में 415, चमूली में 239 केस आए हैं पिथावरा गड़ में 215, रुद्प्रियाग में भी ये केस सामने आए है तो बागिश्वर मे सबसे कम 5 मामले मिले हैं तो बागिश्वर में राहत है और आकड़ों में जो कमी आ रही है बागिश्वर फरुस्ता अच्छा सा है उत्रखन में अब 11 मई से लेकर 18 मई तक पूरे प्रदेश में कुविट कर्फ्यू लगा दिया गया है दरसल आज कुविट कर्फ्यू खत्म हो रहा है जिसे आगे बढ़ा दिया गया इस दोरान प्रदेश सरकार की तरफ से शक्ता आदेश話 है कि कर्फ्यू का सक्ती से पाल तो फिर दिक्कत होगी और रवी हमारे साथ जुड़ गए हैं रवी जो उत्राखंड में कोरोना कर्फिव है जो जरूरी चीजें उनके लिए दुकाने खुलेंगे अगर बहुत जरूरी कारण है तो उसके लिए परिवहन आप कर सकते हैं क्या-क्या और गाइडलाइन्स हैं और जो नहीं मानेंगे क्या उनका चलान कटेगा उनको कोई सजा है जी अवदेश देखें जो आज का दिन है आज एक वजे तक दुकाने खुलने का समय रखा गया है कल 11 तारिक से 18 तारिक तक पूरे प्रदेश में कोविट कर्फिव सक्ति के साथ इसको लागू कर दिया ज जाएगी जहां तक बात की जाए 13 तारिक की तो 13 तारिक को प्रदेश में जो राशन की दुकाने हैं वो खुली रहेंगी बाकि सभी दिन अब राशन की दुकाने भी बंद रहेंगी यह सक्ति की गई है वहीं दूद फल सबजी और डैरी की अगर हम बात करें तो वो सुब दस बजे तक ही खुली रहेंगी जो परतिक दिवस पर खुली रहेंगी इसके साथ ही जो निकाय है उनको सेनिटाइज़िशन करने के लिए कहा गया है कि वो अपने अपने शेत्रों में सेनिटाइज करें और पूरी तरीके से जो कोवीट कर्फ्यू है उसका पालन भी कराएं इसके साथ ही पुलिस प्रशासन जिला प्रशासन को भी ये कहा गया है कि अब सकती के साथ इसका पालन खराया जा सके वहीं दैरादून के अगर हम बात करें तो यहां पर बहुत जादा केसिस हैं ऐसे में अब लोगों को कोवीट को देखते वे संकरमन जादा ना फैले ऐस इसके साथ ही हम बात करें तो जो मंडी है मंडी में भी आम आदमी का परवेश वर्जित है मंडियों में सिर्फ किसान और इसके साथ ही जो थो व्यापारी है वही जा सकेंगे आम आदमी भी मंडियों में नहीं जा सकेगा तो तमार रिस्रिक्शन के साथ अगर हम बात करें तो यह कोशिश की गई है कि इस बार का जो कोविट कर्फियू है उसे सक्टी के साथ लागू किया जा सके और इसलिए पूरे पर्देश में कोविट कर्फियू को लगाया गया है। बिल्गुल लेकिन अभी विपक सुमान कर रहा है कि संपूर् लोगडाउन के जरूरत है, तो क्या इस पर कोई विचार हो सकता है, हलform यहीं विपक से जब संपूर्ट लागडाउन लगा था, तो विरोध करते हैं? जी बिल्कुल देखें सम्भावने जरूर थी कि संफून लॉगडाउन लगाया जा सके लेकिन अभी सरकार के अगर बात करें तो प्रदेश में संफून लॉगडाउन का साहस अभी सरकार नहीं जुटा पा रही है उसके पीछे काफी वजय हो सकती है लेकिन इस पर जरूर मं किसिस हैं वो भी कुछ कम हुए हैं जिस तरीके से हम बता रहे हैं लेकिन जी मोहतों का अकड़ा है उसमें अभी कमी नहीं आई है बिल्कुल कभी नहीं आई और यहीं चिलता का विशह है शुक्रिया रवी जानकारी और अपडेट्स को देने के लिए तो कोरोना से भीगड असार निशाना साधरा है कारप्रणाली पर भी कोरोना से निपटने पर भी और जो आंशिक लॉगडाउन है उस पर विपक्ष की माग है किसे संपूर्ण लॉगडाउन किया जाए सरकार में अंतर विरूद है और जिस सरकार में अंतर विरूद होता है वो सरकार नीने लिने में अक्षम होती है और यह स्तिती इस सरकार में दिखाई दे रही है दो मत हैं कुछ लोग कहते हैं कि लोगडाउन लगना चाहिए कुछ कहते हैं कि देखेंगे तो और नीने की स् और उसका खाम्याजा उत्राखंट के लोग भुगत रहे हैं जब सरुदेनी वेठक हुई थी तो सब पार्टी के लोगों ने एक मत से एक सवर से कहा था कि सरकार कोरोना की इस चैन को तोड़ने के लिए कठोर से कठोर कदम उठाने का काम करे ताकि ये जो कोरोना की महामारी ह ये ब्यापक रूप धर्ण ना कर सके लेकिन कोई कदम सरकार ने नहीं उठाए हम चाहते है कि कोरोना की चैन को सरकार तोड़े और लोगडाउन के अगर आउ सकता है उसको इंपोस करना चाहते है और अलमोडा के शेरी शेत्रों के साथ ये अब ग्रामेड शेत्रों में भी कोरोना का केश तेजी से बढ़ गया है जिले में लंबे समय से रोजाना तीन सो सेधिक कोरोना के मामले आ रहे हैं ऐसे में विपक्ष के साथी अब सत्ता पक्ष के नेता भी राज में पूर्ण लॉगडाउन लगाने की मांग कर रहे हैं कि अबम महामारी को रोपने में आजबा स्रकार पूर्ण रूप से विफल हो गई है अब केवल एक मात्र बचा है उनकालिक लॉगडाउन का और सरकार को तत्काल जो है इस महरे मारी से बसने के लिए पूर्ण लॉगडाउन लिगाना जहिए पाकि लोग बस इस्तिती ही भयावा हो गई है यहां तक कि उत्राखन के पर्वती शेत्र के गाउं में भी अब यह पुर्णा महामारी बढ़ते जा रही है खई लोगों की मृति हो गई है और हर घर में बिमार पड़ा हुआ है ऐसी इस्तिती में एक मात्र वाय अब किया लॉक्डाउन बचा है कि इस् लोग में रहें तो बहुत हो चुकी है और साथी व्याद का स्वेजिन भी है हमने पहले मुख्यमंदर से कहा था कि 50 कि मातर 25 लोग करिए 25 लोग ने कर दिये लेकिन एक निवे दिन जनता से भी करना चाहता हूं कि जरूरी नहीं है आज साथी करना ऐसे मोके पर कुछ लोग कि पहन करें साथी कर रहें क्या हो सुबता है कुछ दूब जाएं कुछ में रूखने के बार साथी करना चाहरा है और मैं तो टोटल तरह से कुछ समय के लिए लिए लोग डाउन होना चाहिए लुड़ी के अंदर अपने अकबार में बढ़ा होगा है चार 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 जो निजी संस्थाँ की तरफ से दिये गए अक्सीजन कंसेट्रीटर बित्रण किया गए चीवन रक्षक साबित हो रहे हैं इंटरनेशनल ने प्रवाइट किया है और यह हम लोग यहां पर अपने डिरेक्टर स्राजते को संपूर्थ किया है और मैंने यह तै किया है कि इसमें से कुछ हम लोग बेड़वाल और कुछ कुमाऊं ऐसे जो बाउडर छेत्रें पहले उत्तरकास यह चमौली है उदर पित् को बेजेंगे धर्मनगरी हरेद्वार में कोरोना महमारी के चलते हालात काफी गंभीर हैं रोजाना बड़ी तादाद में कोरोना संक्रमित हो रहे हैं और कई लोगों की मौत भी हो रही है ऐसे में स्वास विधाओं का जाइजा लेने खुद ग्रांट जिरो पर राजमंत् संदनी राज सरकार और पतंजली योगपीड की और से संचालित बेस होस्पिटल का निविक्शन किया बेस होस्पिटल में पचास कोरोना पॉस्टी भरती है और इस दौरान मंत्री पीपी किट पहन कर कोरोना पॉस्टी मरीजों से मिलने के लिए पहुंचे उनका मोनोबल मरीज हैं उन सबसे मेरे वारता की कोई आपको किसी परकार की दिक्कत तो नहीं है समय पर डॉक्टर रहते हैं आपको दौई देते हैं वो बिलकुल संतुष्ट थे और दो आईस्यू भी वहाँ पर चल रहे थे एक दो आईस्यू वहाँ पर बंद था मैंने का कि जो बिन के लिए टेक्निकल लोगों की आउ सकते हैं उनको तुरंत आप रखेर जो हैं एक दो आईस्यू यहां पर बंद है तदकार उनको चलाएं पौड़ी में कोरोना की बड़ते संक्रमर की बीच ऑक्सीजन सिलेंडर की कफ़त से लेकर जिलास्पदाल में काफी ध्यान रखा जा फिलहाल जिलास्पदाल में पचास ऑक्सीजन सिलेंडर मुझूद हैं जिसे ऑक्सीजन सिलेंडर खाली हो रहे हैं वैसे इसलेंडरों की पूर्ती भी बनाई जा रहे हैं रेग्लर जैसे यह खाली होते चले जायगे वहां भरा जाएगा और यहां जुआ से फिर नेक्स्ट मार्टी रहे में एक रोटेशन में जैसे जैसे खाली होता जाएगा वैसे-वैसे उपर जाएगे और सबता है कि हम लोगुन को और भी ओक्सीजन कर जाएटर मिलें कोरोना के बड़ते मामलों के बीच एक तरफ सामाजिक संस्ताएं मदद के लिए आ गया रहे हैं तो दूसरी तरफ राजनेतिक दल भी अपने अपने तरीके से मदद कर रहे हैं देरादून में कॉंग्रेस ने पांच अम्दियनटकों के लिए निशुक रहेंगे तो सभी अपने अपने अस्तर की सामाजिक दिम्दार नुआドभरे हैं और कांग्रेस ने कच्छी पहल की है पांच अमदान नुधारा गया है और निशुक अмовदा ने चलाई गई है जो इस्तिती है हम विपक्ष में जरूर हैं लेकिन हम उत्राखन के लोगों के साथ खड़े हैं इसलिए प्रदेश कॉंग्रिस कमिटी ने जो है यहां देरादून में जो है पांच एम्बूलेंस जो है निशुलक लोगों के लिए उप्लत कराने का फैस्ता लिया जिसको आज हम यहां लोगों के लिए समर्पित करने का काम कर रहे हैं और तरखन के पाहड़ी लाकों में कोरोना का कहर बढ़ रहा है इस बेज कुछ लोग अपने प्रयासों से मदद के लिए आगे आ रहे हैं उत्तरकाशी में यमनुत्री विदान स्वास से पूर प्रत्याशी रहे संजय डूबाल और स्वास्ति भाग की टीम ने सब्सक्राइजर आज सभी डॉक्तरों को और समस्य स्टाफ को दिया और जहां-जहां भी जिस छेतर में भी जैसे जहां पर पॉजिटिव ज़्यादा आये हैं हमने वहां महां पर मास्क और सेनिटाइजर उपलक्त करवाए हरिद्वार के रानीपूर गोतवाली चेतर के सलेमपूर महदूद गाउँ में एक दिल धहलाने वाला मामला सामें यहां देरराच सलेमपूर मैदूत गाव में दो बच्चों के शव मिलने सरकम मच गया बच्चों के शव घर के पासी गोदान में खड़ी कार से बराबद हुए बच्चे दो दिन पहले घर से लापता हो गए थे और सूचना मिलते ही समय तमाम अलाधिकारी मोटर पर पहुँचे और बच्चों के शव को कफ़े में लेकर बोस्तमार्ट के लिए भेज़ें कि अध्यार के शव में दो बच्चे हैं जो आपसार का वह दोने निसी में करते तवरिद्वार की ये घटना है रानीपुर को तवाली शेतर के सलेमपुर महदूद गाओं में ये मामला सामने आ इससे पहले भी बच्चे के हत्या का मामला सामने आ चुका है रिद्वार में देरात सलेमपुर महदूद गाओं में जो दो बच्चे थे उनके शव मिलने सालकम मच गया बच्चों के शव घर के पास ही एक गोदाम में खड़ी कार से बरामद हुए बच्चे दो दिन पहले घर से लापता हुए थे और इस ब्रिटेन से लाद इतना ही आप बने रहें इनुपी गंगा के साथ